हेलो फ्रेंड्स, मैं Prabhjot kaur Sandhu आज बनाने जा रही हूँ आपके लिए आलू के पराठे। लेकिन मेरा मेथड थोड़ा डिफरेंट है, इसलिए मैंने सोचा चलो आपको बताऊँ कि मैं कैसे बनाती हूँ आलू। क्योंकि आलू के परांठे बनाने के लिए जो हम आटा लगाते हैं उस वो थोड़ा डिफरेंट वे से होना चाहिए, तभी आलू के पराठे अच्छे बनते हैं। क्योंकि फिलिंग तो सब जानते हैं कि फिलिंग कैसे बनानी है। तो इसके लिए मेरी रात की थोड़ी दाल पड़ी थी और ये कढ़ी एक कटोरी कढ़ी इसलिए डाली डाल रही हूँ कि फिर आलूओं में कुछ खट्टा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आटा आटे में थोड़ा सा खटास होगी तो। तो यकीन मानिए बहुत अच्छे पराठे बनते हैं। इसलिए ये मैंने आटा लिया है और इसमें अब मैं ये सब कुछ डालूँगी और इससे मैं आटा लगाऊंगी और बड़ा अच्छा पराठा बनता है। सब बड़े शौक़ से खाते हैं हमारे घर में। तो और हाँ, थोड़ा सा ये ऑयल ऑयल ये पक, पकाया हुआ ऑयल है, कच्चा ऑयल नहीं है, ये सरसों का। मैं हमेशा सरसों का ऑयल यूज़ करती हूँ, रिफाइंड हमारे घर में नहीं आता। इससे क्या होगा कि पराठे में खस्तापन आएगा, जो कि सभी को अच्छा लगता है। दाल कोई भी ले सकते हैं आप, अगर पड़ी हो, जैसे हम रात को बनाते हैं तो बच जाती है सुबह के लिए। तो हम मैं जैसे हम मैं तो हमेशा ऐसे करती हूँ कि जब ये बची होती है, जैसे दाल वगैरह, और जब कहीं कढ़ी बनाते हैं बच जाती है, तो इनको मैं आटे में यूज़ करती हूँ। और इस आटे से जो पराठे बनेंगे वो बड़े ही लाजवाब होते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं आटा मेरा हो गया तैयार। तो अब मैं फिलिंग तैयार करूँगी पराठों की। इसमें बहुत कम पानी लगा है क्योंकि दाल और जो कढ़ी थी वो काफ़ी थी, बस आधी कटोरी से भी कम पानी लगा है। तो आटा मेरा बड़ा अच्छा गूंदा है, एकदम सॉफ्ट। तो अब मैं आपको फिलिंग तैयार करके बताती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसके लिए फिलिंग के लिए धनिया काटा है, पालक काटी है और लहसुन, प्याज और हरी मिर्च, और इसमें डलेगा थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी अजवाइन, और बाकी तो मसाले डलते ही हैं जैसे लाल मिर्च, नमक और थोड़ा गरम मसाला। तो अभी मैं मिक्स करती हूँ इन सबको। ये ये मेरे आलू हैं, इतने काफ़ी हैं। वो तो आ, घर के मेंबर्स पर डिपेंड करता है कि कितने मेंबर्स हैं, उसके हिसाब से फिर हम आलू उबालते हैं। तो हमारा इतने से चल जाएगा, हो जाएगा। मैं आलू मैश कर लूँ अच्छे से।
और ये सब डाल रही हूँ इसमें, प्याज वगैरह अच्छे से, बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है इन सब चीज़ों से। और थोड़ा आलूओं में अगर हरी चीज़ें, हरी सब्जियां डाल दी जाएं तो बहुत अच्छी अच्छे पराठे बनते हैं। ये थोड़ा सा जीरा और ये अजवाइन, एक बड़ा चम्मच काफ़ी है अजवाइन का। अब मैं इनको अच्छे से मिला लूँगी और बस ये थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, गरम मसाला और लाल मिर्च, क्योंकि मैंने हरी मिर्च डाली है इसलिए लाल मिर्च ज़रा सी पड़ेगी। अब मैं इनको अच्छे से मैश कर लूँ, अच्छे से मिक्स कर लूँ। ये देखिए फ्रेंड, मैंने आलू अच्छे से मैश कर लिए हैं और सारी चीज़ें अच्छे से मिला ली हैं। आलू मैश करते वक्त ये ध्यान रखिए कि कोई भी टुकड़ा साबुत ना रहे आलू का, नहीं तो वो आटे में से बाहर आ जाएगा। मतलब जब आप पराठा बनाएंगे तो, जब बेलेंगे तो वो पराठा फट जाएगा। तो मैं इसमें अच्छे से मैश करना ज़रूरी है। चलो अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं कैसे बनाती हूँ पराठे। फ्रेंड्स, आपने इतना ये आटे का लेना है लोई, और इसको अच्छे से ऐसे करके सूखा आटा लगाकर तो इसमें भरना है, इसकी स्टफिंग करनी है ऐसे ऐसे डालना है इसको।
आजकल सर्दियों में तो आलू के पराठे बच्चे बहुत मांगते हैं, क्योंकि सब्जियां खा खा कर भी मन और हो जाता है। बस यही कोशिश कीजिए कि अकेले आलू का ना बनाएं, साथ में कुछ हरा ऐड कर लें, उससे क्या होगा कि इसकी पौष्टिकता बढ़ जाती है। ये मैंने कर दिया है और देखिए मैंने डाल दिया। इस तरह आप सारे पराठे बना लीजिए। कम करके जब जलने लगे तो थोड़ा कम कर लीजिए। वैसे तो ये मेरे बच्चे तो को चाहिए कड़क एकदम, उनको होता है कि अच्छे से पकाओ। ये मेरा पराठा तैयार है। अब मैं बनाऊंगी दूसरा। लीजिए फ्रेंड्स, मेरे आलू के पालक वाले पराठे रेडी है खाने के लिए। आप घर का जमाया हुआ साथ में दही लीजिए, घर का मक्खन लीजिए, यकीन मानिए आपका दिन बढ़िया जाएगा ऐसे पराठे खाकर। और पराठे तो आपने बहुत खाए होंगे आलू के पहले भी, लेकिन इनको ट्राई कीजिए घर पर तो आपका दिल खुश हो जाएगा और बच्चों का भी। तो आज की वीडियो मेरी यहीं तक, और बताइएगा फ्रेंड्स कि आपको मेरे आलू के पराठे कैसे लगे। और मैं मुझे ज़रूर मतलब हौसला अफजाई करने के लिए मेरी मेरी वीडियो को प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए, ता ताकि मैं आपके लिए हर रोज़ एक नई वीडियो और एक नई रेसिपी लेकर आ सकूं। शुक्रिया, thank you, धन्यवाद।